Hello and welcome to CodeGetsEasy C programming tutorial मदे आज आपन बगणनारोत function मतलास एक दूसरा पार्ट दो आए call by value औन call by reference मुलत call by value औन call by reference है function ला argument पास करनाचे दोन प्रकारेत ते आपन आदी बगुन गिवया कायेत तर यहा दोनी method यह तुम्हाला diagram मदे समझतील तर original value चे आपन पास करतो function ला जर तेचा मदे तया value चे वापर चेंज होना रसेल तर तेला आपन मंटो कि वा ते होता call by reference मदे औन इजर original value चे आपन argument मुलन पास केली थी तशी दरहील बन तेचा use to the call केला function मदे होना रसेल बन तेची value original चेंज होना नसेल तर तेला मंटाच call by value function ला argument कशी पास करता आत क्यों functions मंजे काई है तर तुम्हाला महिती नसेल तर तुम्हाँ आदी introduction ता वीडियो चेंज होन भगा तैची link में description ला दिल लिए यह वीडियो चा वर्ती राइट कॉर्णर ला तुम्हाला एक आए बटन डिसेल तचा वर क्लीक करूं से तुम्ही तो वीडियो जान भगू शकता है जा मुले यह चा आदी तो भगून गया मले तुम्हा लक्षे तील के आपन नक्की काई शिक्त हो यह ते कॉ?!?! wouldn't belong part. A model by Leah value मदे काई होता है कि अपन एक्टुल पैरीमिटर जे यह ता ते फॉर्मालल पैरेमिटर मदे कॉपी होता अधा actual parameter और formal parameter मनझे का है तो जाए वरल आपन फंक्शन कॉल करता है तेला जे parameter पास करता हूँ क्यों विरीबल जे पास करता हूँ तेला मनथा actual parameter और फंक्शन चा definition मदे जे आर्षतात तेला मनथात formal parameters तेला अंतर call by value मदे अधुने कुष्ट होते ती मनझे जी original parameter क्यों actual parameter आर्षतात तेची value ही जिते call के लिए तीजे तीस राते पन पास के लिए जे formal parameter आर्षतात तेची value ही change हूँ शकते call के लिया function मदे आता एक कसा होते तर तुम्हाला अधी सुद्धा मी C चा आपले पुरूने ट्यूटरल मदे बरित्रवड़ा एक विष्ट सांगिते लिए कि variable क्यों value या memory location ला store होते जह आपन call by value चा यूज करतो तेवा actually काय होते कि original जे variable क्यों value असते ती एका memory location ला store के लिए असते पन जेवा आपन function call करतो और ही ची value क्यों variable ही तो पास करतो तेवा अधोनेक नवीन memory location तायर होते और त्या memory location ला ही value copy होते तर चा मोले जेवा आपन copy जालनी value ही जो बदलतो क्यों चेंज होतो function call के लिए अंतर त्यासा effect हा original value और होत नहीं मनुं तेला मन्टात call by value actual parameter मंजे तु parameter और ही function चा definition मदे जे अपन परेमिटर गितले लियासा तेला मन्टात formal parameter actual parameter ची values तेना आसाइन दल लियासते पन 10 चा value मदे जाला change हा actual parameter चा value और affect होत नहीं क्यों आपन एक्जाम्पल ने understand करूंद गिविया code मले दिशे रसल कि आपन एक function और में function आज़े बननूं गितले ल आता where हा formal parameter चान टू वंक्षें चा definition मरला है ते आपन गाई के लिए कि where equal to where plus form मुझे बगते इंक्रिमेंट के लिला है और रिटन के लिया वैल्यू मेन मदे बगा num1 आपन गेतले लिला है 8 क्यों 8 और num2 आपन गाई के लिला है तर इंक्रिमेंट के लिला num1 हा से इन करते है दो वेरीबल ही तो पास के लिला है रन्त करून भोगिया ओरिजिनल वैल्यू 8 और इंक्रिमेंट साल दी वैल्यू 9 तुम्हाला समर्ल लासल कॉल बाय वैल्यू है कसा होते ते तचा नंतर तो दूसरा पारट आपन बगाना रूत कॉल बाय वैल्यू मतलाँ तो आए तचा म न आवाधसा एक फंक्शन लितले तरहा दोन वेरीबल क्यों अग्रेमेंट आपन पास केली जे फॉर्मल है अनि खाली एक टेंपररीवरीबल आपन गितले ला है स्वापिंग करने ती नंबर अनि नचान अन्तर अक्वाई के लेट या टेंपररी वेरीवरीयबल ला वैर मतली जे value असल ty copy करूma के लिए haven to za shall me where त तेंपरी नमबर क्वा तेंपन नमबर मदे रणी इन रवसाने करूद ज़ाण चेम नमबर क्वा तेंपना Techあり ये तूमा क्या साथीडी अधो connections कॉक्तना पुट्ड जया हुआ जिना आप ये थांडी या when तर बगा 354545 मझे श्वाप जाली तना इत नमबर करनड़ स्वाप है अपले फंक्शन मते जाली पंट्याइचा इफेक्ट हा जितुन अपन कॉल के ला देचा और जाला नहीं तर तुम्हाला यह कुछ लक्षा ताली देसल की स्वापिंग प्रोपर काना जाली ते करन आपन जो वेल्व पास के लिया त्या पास के लिया नंतर फॉर्मल पैरेमिटर समझे फुंक्शन चा डेफिनेशन मते जाओ के लिया आपन स्वापिंग तिते के लिया जो यह वेर वन वैर टू आपन स्वाप के लिए तैंचा वैल्यू चेंज धाली पंटेसा इफेक्ट हा आता अपन भोगिया की call by reference मज़े काय तर call by reference मज़े simply काय इते आपन variable चे address पास करतो मिज़े memory address आसकते पास करतो actual parameter जहे तेहला मन्तात call by reference अता इते काय होते actually तर जिवह आपन formal parameters ना ही value असाइन करतो मिज़े आपन function call करतो actual parameter as a address मूंद पास के लिया नंतर तो formal parameter है फोईंटर बनता इधे पोईंटर मंजे का है मिमर्य लोकेशन ला पॉइंट करते ते तो आधे एक्चवल वाईंटकर याक्ट्वाद्ये जागे अपने पास केले है तच्या मधे आपन अपन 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 अ सितनली तरहें नूज्थ बचल सузव मेमरीलोकेशनलस नभीन व soybean 먹ल्यों इते जो एफेक्ट फंक्शन मधे होनासरे जो इफेक्ट तीस की यह किय जो इपेक्ड¿ बाक बाकी बीचिजर मसलेख पाइके halit बाहिंटर वान पैय अनिक रोग ना Rafi क्मुर्ण, वाकी प्रोसीजर को तंपनum क्यों मेंन मझे ऋबाइ नमडबर्स बिस्टिश पन्तेचैडिस पूर्पंतेच्छाडिस पर्चिंट के लिए बीफोर शैपिंग दुनी मर नमबर सेप्रेटली पुर्ड करून ग दूरर आणि this web num call कसे के लिए विवशिर बगा याला मनताथ call by reference जिते आपन ampersand num1 और ampersand num2 अशे पास के लिए अणि तचारंतर function call वेल function मदे आपन त्या memory location चा value exchange करू और तचा मोड़े तैसा effect num1 num2 पन होना रे आणि इते call by reference मुले pass के लिए parameters ने original parameter में नमवन नमटुची values दा change दाले लिए तुम्हाला दीशना रे तर ही उती main concept call by reference जी रंद कोई मगा 35-45 जी अंतर change दाले अंतर काया जाले 25-45 मेंजे swap विवस्त दाले माला ओट तुम्हाला ही थे विवस्ती समझल असेल की actual meaning काये call by value और call by reference दाले difference काया देच एक्सांपल्स काया काया थे तुम्हीं कमेंट सेक्शन ला विचार आणि कोडिंग ची प्रेक्टिस करत रहा ताचानि तुम्हीं इंप्रूवाल आणि तुम्हाला डाउट आले तु लाइच टुम्हाल आणि यंद थी प्रेक्टिस काया थे तुम्हाल आणि मैं राचाण पर्वाल प्रेक्टिस लवाल और मैं ऩर्पशन देश्न दून आणिय।र आणिय।